सिरेश ऐयर ने लिया बैनी स्टोक से एक गरेट रिवेंज तो इसे देखकर बैनी स्टोक का सौकिंग रियक्शन भी देखने लायक था जी हां गाईज बता दे आपको जब जोनी बैस्टों ने शोट खेला और पहले तो बैनी स्टोक धीरे से रन लेने दोड पड़े पर तबी सिरेश ऐयर ने बॉल को थुरू विकिट पे मारा और बैनी स्टोक आउट हो गए इसके बाद सिरेश ऐयर बैनी स्टोक को उंगली दिखा गराउंड से बाहर जानने के लिए कहने लगे दरसल पहले जब सिरेश ऐयर की कैच बैनी स्टोक ने पकड़ी थी तो बैनी स्टोक ने सिरेश ऐयर को गराउंड से बाहर जानने के लिए कहा था और अब श्रेस आये निज़वर्दस रिवेंज ले बेन इस टोक को शौक कर दिया आपका क्या कहना है दोनों की इस जुगलबंदी के बारे में हमें कमेंट करके अपनी राय बताना और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना धन्यवाद